इसाई धर्म में लूसिफर शैतानों के नेता का नाम है। लूसिफर की पहचान अक्सर शैतान से की जाती है। लूसिफर नाम हिब्रू शब्द हेलिल से लिया गया है। इसका अर्थ है प्रकाश वाहक या सुबह का तारा। कहां जाता है लूसिफर ईश्वर का पहला बेटा था और ईश्वर की पहली मानव स्रिष्टी और इस स्रिष्टी को बाइबल में एंजल्स के नाम से भी जाना जाता है। अहंकार के कारण उसने अपने आप को बाइबल मानने लगा। कबजे के लिए एक घमासान युद्ध शुरू हुआ, जिसमें लूसिफर के विरुद्ध और ईश्वर की ओर से सेंट माइकल ने अगुवाई की और लूसिफर अपने सारी कोशिशें के बावजूद यह युद्ध हार गया। ईश्वर ने यह साबित कर दिया कि वे ही सबसे श्रेष्ट हैं क्यूंकि उन्होंने लूसिफर जैसे सबसे शक्तिशाली आरकेंजल्स को बिना युद्ध में प्रत्यक्ष रूप से भाग लिये ही हरा दिया था। लूसिफर और उसके साथियों को स्वर्ग से बाहर निकाल दिया गया और अब लूसिफर ईश्वर की सबसे अच्छी और सबसे प्रियर रचना नहीं रही थी क्यूंकि इस युद्ध के बाद ईश्वर ने इंसानों का स्रजन किया और सबसे पहले एडम और इव को इस दु जीवन की शुरुवात की इसी बीच अब लूसिफर ईश्वर के चहेता आरकेंजल होने का सौभाग्य खो चुका था और इसी के साथ लूसिफर हेवेन में वास करने की योग्यता खो बैठा इश्वर ने लूसिफर को धर्ती पर फेक दिया लेकिन इश्वर ने उसकी ताक भूदगी ही धर्ती की सारे पापों की शुरुवात थी तभी से लूसिफर बुराई का देवता बन गया और अपने अनुयाईयों को अपने बताय रास्ते पर चलने की सिख देने लगा उसने अपने अनुयाईयों को बदले में असी मिध्धन और प्रतिष्ठा देने का भ लूसिफर का अपना एक सेक्रेट सोसाइटी है जिस सोसाइटी का नाम इलूमिनाटी है लेकिन इसमें कितनी रियालिटी है वो हम नहीं कह सकते लूसिफर की पूजा करने वाले ये लोग अपनी पहचान को छुपा कर रखते हैं एक कांस्पिरेसी थियोरी ये भी है कि लू और तेज गति से सोहरत की बुलंदियों को छुआ है। लूसिफर का अर्थ प्रकाश लाने वाला है। और कुछ ग्रंथों में उसको दिन का तारा भी कहा जाता है। ये इसलिए क्योंकि लूसिफर को शुरू में प्रकाश और सुंदर्ता के रूप में दिखाया गया था। जब वो स्वर्ग का एक प्रमुक आर्केंजल्स था। आर्केंजल्स एक उच्च श्रेणी के आकाशिय प्राणियों को सूचित करने के लिए प्रयुक्त होता है। इन्हें आकाशिय स्थर के प्रमुक आर्केंजल्स कहा जाता है जो धार्मिक और मिथिक ट्रेडीशन्स में पाए जाते हैं जैसे कि यहूदी, इसाई और इसलामी धर्म। आर्केंजल्स भगवान की सेवा में कार्यरत होने वाले दिव्य प्राणियों को सूचित करने के लिए होते हैं, जिन में से एक था लूसिफर भी, जो अपने गर्व और अहंकार के कारण स्वर्ग से गिराया गया था और फिर उसने शैतान या इबलीज के रूप में जाना प्राणी माना जाता है, जिसने ईश्वर के विरुद्ध विद्रो किया था और इसके लिए नरक में फेंक दिया गया था। लूसिफर का उल्लेख बाइबल के इसायाह 14.121 में किया गया है। कुरान में लूसिफर को इबलीज के रूप में जाना जाता है जो एक जिन्न थ जिसने ईश्वर के आदेश का उल्लंगन करके आदम को सजदा करने से इनकार कर दिया था। पारडाइस लॉस्ट जॉन मिल्टन की एक प्रसिद्ध कावेकृती है जिसमें लूसिफर को एक शक्तिशाली और अभिमानी नायक के रूप में दिखाया गया है जिसने ईश्वर और कारियों को उजागर किया गया है। लूसिफर लूसिफर एक वेब सीरीज है जिसमें लूसिफर को एक आकरशक और चालाक नाइट कलब मालिक के रूप में दिखाया गया है जो एक होमिसाइड डिटेक्टिव के साथ अपराधू को सुलजाता है। इस सीरीज में लूस राक्षसों की रानी और सभी राक्षसों की मात ही बाइबल में और भी। ऐसे एंजल का वर्णन मिलता है जिन्हें लूसिफर के साथ हेवन से बाहर कर दिया गया था। इनमें मोलोच, केमोश, डैगन, बेलियल, बीलजब, शामिल हैं। लूसिफर का अर्थ लैटिन में प पर्णिंग स्टार के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि इसे सुबह और शाम को खुली आँखों से देखा जा सकता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको रहस्यमय और भूतिया किस्सों से जुड़ी और जानकारी चाहि है तो कृपया कमेंट में बताएं। हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। थैंक यू फॉर वाचिंग।